Hello everyone, so welcome back to my channel. So आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे जावास्क्रिप्ट के कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट के बारे में, जिसको बोला जाता है जावास्क्रिप्ट में दो वैल्यू हमें मिलता है जिसका नाम है undefined एंड नल। तो undefined और नल के साथ हम कैसे day to day life development में उसको यूज में ले सकते हैं और कैसे वो हमें बहुत हेल्प करता है कंडीशनल लॉजिक लिखने के लिए, तो वो आज हम सीखेंगे। और उसके साथ साथ जावास्क्रिप्ट के मोस्ट आस्क्ड एक इंटरव्यू क्वेश्चन है जिसको जिसको बोला जाता है hoisting. और hoisting क्या होता है उसके बारे में भी हम लोग जानेंगे और उसके बारे में हम डिटेल्स में समझेंगे कि क्या होता है। तो चलिए लेट ना करते हुए हम स्क्रीन पे चल लेते हैं। तो आप देख सकते हो कि अभी स्क्रीन पे कुछ नहीं है, तो मैं अभी एक क्या करता हूँ कि इसके अंदर जावास्क्रिप्ट में पहले देखते हैं कि undefined कैसे काम, काम करता है। तो undefined जावास्क्रिप्ट में ट्रीटेड होता है एज ए फॉल्सी वैल्यू। आप देख सकते हो कि अभी मैंने undefined लिखा, तो अगर मैं इसको एक कंडीशनल लॉजिक में लिखूंगा कि if undefined then console dot log hello. आप देख सकते हो कि इसने मेरे को कंसोल में कुछ भी प्रिंट करके नहीं दिया, क्योंकि undefined को यहाँ पे फॉल्स की तरह ट्रीट किया गया। That's why ये कंसोल लॉग प्रिंट नहीं हुआ, ये if block के अंदर आया ही नहीं। अगर मैं इसको थोड़ा सा चेंज करके कर देता हूँ, यहाँ के कोई भी वैल्यू पास कर देता हूँ, लाइक मान लीजिए कोई स्ट्रिंग ही पास करता हूँ, स्ट्रिंग या फिर कुछ भी वैल्यू हो तो वो उसको मान लेगा this is a truthy value, that's why ये इसके अंदर आता है और प्रिंट कर देता है हमें हेलो। तो देखते हैं कि इसको कैसे हम टैकल कर सकते हैं। मान लीजिए आपने कोई वेरिएबल को वेरिएबल को असाइन किया, बट सॉरी आपने ए किया, बट इसमें आपने कोई वैल्यू नहीं डाला। आप आप कंडीशन लिख रहे हो कि अगर ए हो तो तभी इसके अंदर कुछ प्रिंट हो, तो ए के अंदर अभी undefined है तो that's why ये कुछ भी प्रिंट नहीं करेगा। लेकिन मैं अगर ए में कुछ वैल्यू डाल देता हूँ, ए के अंदर मैं कुछ वैल्यू डाल देता हूँ और जिसको असाइन कर देता हूँ टेन, और फिर से मैं वही सेम कोड को रन करूंगा, तो आप देख सकते हो गाइस कि इसने प्रिंट कर दिया हेलो यहाँ पे, क्योंकि इसके अंदर कुछ ना कुछ वैल्यू पड़ा हुआ था, ए के अंदर कुछ ना कुछ वैल्यू हुआ पड़ा हुआ, तो जावास्क्रिप्ट इसको ट्रीटेड किया as a truthy value, that's why इसने कुछ प्रिंट कर दिया। सिमिलर सा होता है नल के केस में भी। तो मैं अगर इसमें कुछ वैल्यू लेता हूँ जिसका नाम है बी, और बी के अंदर मैं स्टोर करता हूँ नल वैल्यू को, और मैं सिमिलर सा उस वाले लॉजिक को रन करने की ट्राई करता हूँ और इसमें पास कर देता हूँ बी, तो आप देखेंगे कि अभी कंसोल में कुछ भी प्रिंट नहीं हुआ। बट अगर मैं इसको थोड़ा सा चेंज करता हूँ और बी में अब मैं डालता हूँ ना कुछ वैल्यू, और फिर मैं ट्राई करता हूँ इसको प्रिंट करने का, तो आप देख सकते हो इसने प्रिंट कर दिया हेलो। That's mean JavaScript में नल और undefined को ऐसे फॉल्स ही ट्रीट होता है। तो आप क्या करोगे, आप जाके फिर उसमें वैल्यू स्टोर करोगे और फिर चेक करोगे? नहीं। उस केस में हम कैसे कर सकते हैं, मान लीजिए कोई वैल्यू undefined है, तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ और एक तीसरा वेरिएबल क्रिएट कर लेता हूँ जिसका नाम है सी, और जिसमें कोई भी वैल्यू असाइन नहीं करता तो ये undefined है। अब मैं चाहता हूँ कि इस undefined के बेसिस पे कुछ लॉजिक चले, तो मैं क्या करूँगा, सी के आगे लगा दूंगा एक नॉट ऑपरेटर। तो नॉट ऑपरेटर क्या करेगा, फॉल्स को ट्रू में कन्वर्ट कर देगा। दैट्स वाई ये इफ ब्लॉक के अंदर आ जाएगा और प्रिंट कर देगा हेलो। सिमिलर सा होगा नल के केस में भी। तो आप देख सकते हो कि मैं अगर नॉट नल लिखता हूँ तो नॉट नल भी हमें ट्रू ही रिटर्न करता है। तो day to day life conditional logic लिखने के लिए आप वैल्यू नल और undefined के साथ ऐसे मॉडिफाई करके उसको कोड में यूज में ले सकते हो। तो अब चलिए सीखते हैं कि हम hoisting क्या बोलते हैं जावास्क्रिप्ट में। जावास्क्रिप्ट में hoisting क्या होता है? Hoisting होता है ऐसा कॉन्सेप्ट कि आपने कोई भी वेरिएबल को बाद में डिक्लेयर किया, बाद में डिक्लेयर किया, बट जावास्क्रिप्ट उसके स्कोप को हमेशा टॉप ऑफ द लेवल लेके जाता है, टॉप ऑफ द फंक्शन हो गया, टॉप ऑफ द कोड हो गया, उसके ऊपर लेके जाता है। तो देख देखते हैं वो क्या होता है। तो मैंने एक नया वेरिएबल लिया जिसका नाम है डी, सॉरी मैंने पहले डी के अंदर एक वैल्यू स्टोर किया जो है टेन, और फिर मैं कंसोल करता हूँ डी, और फिर मैं नेक्स्ट लाइन पे असाइन करता हूँ डी को, तो इसका आउटपुट हमें मिलेगा टेन। तो यहाँ पे क्या हुआ गाइस, यहाँ पे जावास्क्रिप्ट की कंपाइलर ने क्या किया कि इस वैल्यू को इसने ऊपर मूव कर दिया। तो इसने कुछ ऐसा किया, var d किया और d में कुछ वैल्यू असाइन किया और फिर कंसोल लॉग को चलाया तो हमें मिला टेन। तो इस कॉन्सेप्ट को जावास्क्रिप्ट में बोला जाता है javascript hoisting.